भीशन सड़क हादसे में 16 यात्रियों की मौत, 53 यात्री हुए घायल गड़े से बचने के चकर में टकराई बसें जलगाओं और अमरावती में कपास किसानों का विरोध प्रदर्शन मौंबई नागपुर हाईवे को एक घंडे तक रखा ठब जिलादिकारी कारियाले में भी धर्ना किरनवेदी पर लगया आरोपों को अरविंद केश्डिवाल ने बताया जूटा लगाया आरोप जज ने दबाव में लिया फैसला नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ प्रत्यूश भासकर कोकण के सिंदुदुर्ग और रतनागिरी के आलाकों में मौझूद आयरन ओर ही इस इस इलाके के लिए खत्रा बन चुका है EIA यानि Environment Impact Assessment Report बनाने वाले एजिंसियों ने जो रिपोर्ट बनाई है उससे सिर्फ माइनिंग कम्पनियों का ही फायदा होता नजरा रहा है TV9 लगादार कोकण में माइनिंग के नापर हो रही कार गुजाईयों का खुलासा कर रहा है इसी खुलासे के बाद Ministry of Environment and Forest ने 31 अगस 2011 तक मुरिटोरियम पर लगी रोग को 31 समब 2011 तक पढ़ा दिया लेकिन इस मसले पर सूबे के मुख्या की पर्यावरन मंत्राले से हुई बातचीत को लेकर पर्यावरन आक्टिविस्ट खासे नाराज है कुंकन की बायो डाइवरसिटी खतरे में है सिंदुदुर्ग के गाउं में माइनिंग लीजिस सैंक्शन हो चुकी है लेकिन अगर इस इस इलाके में माइनिंग हुई तो यहां जंगल और इसमें रहने वाले जानवरों पर काफी बुरा सर पड़ेगा हैरत तो इस बात की है कि इस इलाके में राश्ट्रिय पक्षी मोर तेंदुआ जैसे का इस सब्वेधन शिल प्राणियों की वजूदगी को टीवी नाइन ने अपने कैमरे में रेकॉर्ड किया है जिसकी पुष्टी स्थानिय निवासी भी करते हैं इस अलाके में माइनिंग करने वाले कमपनियों को EIA रपोर्ट बनाने वाले एजिंसियां अपनी रपोर्ट के जरीय मदद कर रही है EIA रपोर्ट में होने वाले फर्जी वारे के बारे में स्थानिय लोग और सोशल अक्टिविस्ट कई बार आरोप लगा चुके हैं खास बात ये भी है कि इस अलाके में कई ऐसे जानवर भी हैं जिनका जिक्र EIA रपोर्ट में नहीं किया गया है बज़े साफ है कि यदि तेंदुआ, टाइगर और मोर जैसे जानवरों की मौजूदगी EIA रपोर्ट में दिखाई जाती है तो इस अलाके में माइनिंग माफियाओं को माइनिंग लीज भी सैंक्शन नहीं हो पाती पत्रकर वहाँ पे जाते हैं, उनको वहाँ पे शेक्रू नजर आता है जो महाराश्रा का राज की जानवर है मोर नजर आता है, लेपोर आ जाता है बट जब Environment Impact Report बना ये सभी जानवर वहाँ पे Missing दिखा रहे है इसका मतलब ये है कि माइनिंग मालिकों ने किसी और जगे का जो मोडल है जो Impact Report है उसी को यापे लाके दिया हुआ है और इसी को माराश्रा गौवर्मेंट के जो Environment Department उन्होंने फॉलो किया है तो ये गलत है और इनके उपर कारवाई होना चाहिए माइनिंग के जरिय स्थानिय लोगों को रोजगार देने के दावों की पोल भी खुल चुकी है हैरत की बात तो ये है कि केंद्रिय परियावरण मंत्राले ने अब तक माधव गाड़गल कमीटी के रिपोर्ट को सारवजनिक नहीं किया है इसे लेकर परियावरण प्रेमी और इंवायरमेंटलिस्ट खासे नाराज है जब सीम लेटर लिखता है माइनर्स के फिवर में यहने माइनिंग के इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए उन्हेंने जो लेटर लिखा है यह सरसर गलत है यह ना तो सिर्फ परियावरण के लिए खराब है उस जगह पे रहने वाले निवासियों के लिए भी बहुत ही बुरा संकेत है कोंकन अपनी बेशुमार प्राकरितिक सुन्दर्ता के लिए मशूर है गुआ और कनाडग में माइनिंग से काफे नुकसान हुआ है अगर यहाँ भी उसी तरह माइनिंग होती रही तो वो दिन दूर नहीं जब कोंकन की हालत भी उसी तरह हो जाएगी कोंकन अलाके में चार दर्जन से भी ज़्यादा माइनिंग लीज सैंक्शन की गई है जिसके चलते पूरे कोंकन पर खतरे के बादल मड़ा रहे हैं माइनिंग की वज़े से सावंत वारी के रेडी और कलनेर के पल्यावरन पर गंभीर खत्रा मड़ा रहा है जहां कोंकन की बाव डाबरसिटी वन जीवन बचाया जाने के लिए स्थानिय लोग सहित वनशक्ती जैसे एंजियो सक्रिये हैं लेकिन राज्यो सरकार और परियावरन विभाग की खामोशी इस पर कई सवाल खड़े कर रही है कोंकन माइनिंग माफियाओं की चंगुल से छुड़ाने के लिए परियावरन अक्तिविस्ट सुमेरा अब्दुलाली ने P.I.L. भी फाइल किया है सुमेरा ने P.I.L. के मादियम से क्या जानकारी मांगी है जानते खुद सुमेरा से कोंकन को प्रकृती ने काफी नियामते बक्षी है जिन में से शामिल है को आयनोर साथ ही वहाँ पर खने संपदा और वन संपदा भरी मात्रा में मौजूद है लेकिन इसी पर लग चुकी है माईनिंग माफियाओं की निजर जिसकी वज़े से वहाँ पर माईनिंग माफिया लगातार अपनी एंट्री दर्ज कराते जा रहे हैं इस मामले में और जानकारी के लिए हम बात करते हैं Environment List सुमेर अब्दुलेली से समरा जी आपने जो फाइल किया है PIL उसमें क्या कुछ लिखा गया है पी आईल में तो ये नाट ओनली अगेंस माइनिंग बट सब कुछ कोई भी एक्टिविटी जो कि एंवाइरेनमेंट को डेट्रिमेंट हो उदर नहीं अलाव होनी चाहिए और वो एरिया को एको सेंसितिव जोन डिकलेर करनी चाहिएं एको सेंसितिव जोन डाकरने के पीछे क्या मेंशन अज़रा आती आपको उदर काफी कुछ एक्टिविटीज चल रहे हैं जो कि नहीं होने चाहिए वह एरिया वाइलिड लाइफ कोरिडर है उसमें और वो एरिया में काफी पेड़ कट रहे हैं माइनिंग की लीस देने का एक लीस ऑपरेशनल है दूसरे भी दे रहे हैं और दूसरे भी कोई एक्टिविटीज चल रहे हैं जो के नहीं होनी चाहिए होता है ये खास बात है कि मॉरेटरियम की डेट जो है 31 अवस से बढ़ा के 31 देसमबर 2011 कर दी गई है लेकिन इस बीच में मुक्यमंत्री का M.O.E.F. को ये लेटर लिखा जाना कि मॉरेटरियम को हटा दिया जाए कहां तक जायज है आइक्चली मॉरेटरियम ये इसलिए दी गई है कि माधवगाटगिल के रिपोर्ट के लिए ठहरे है कि वो रिपोर्ट क्या कहता है उसके बेसिस पे करें माधवगाटगिल का फाइनल रिपोर्ट आ चुका है टाइम में ऑगस्ट एंड तक कि हमको डिस्क्लोस भी नहीं किया है कि क्या है रिपोर्ट उसके बीच में से ये लिखना कि उसको बॉरेटरियम को छोड़ दो ये समझ में नहीं आता है माधव गाडगिल की रिपोर्ट काफी माइने रखते है क्योंकि जो प्रेलिमिनरी रिपोर्ट के कुछ इससे अभी तक सामने आये हैं उसके साब से तो काफी sensitive area है कौंकन का जो belt है जहाजा उन्होंने survey किया क्या लगता आखिर क्यों माधव गाडगिल की रिपोर्ट को publicize नहीं किया गया या M.O.E.F. की website पर नहीं डाला गया ये तो क्यों नहीं किया यो तो कहना मुश्किल है बट definitely उसमें कुछ होगा जो कि वो नहीं चाहते हैं कि public को मालूम हो उनको पहले से मालूम है कि काफी opposition है local से भी environmentalist से भी तो वो report हमको देखना जरूरी है और वो क्यों नहीं दिखा रहे हैं ये सोंचने की बात है as an activist आपकी क्या मांगे सरकार से कि जो भी areas है as an activist and as an environmentalist कि जो भी areas हैं जहां कि environment को ज्यादा protection की जरूरत है वो पूरे दम से वो protect करे और ऐसे नहीं कि खाली lip service देखे और वही जगे में कोई mining leases देना in such a biodiverse area ये तो खलत बात है मतलब साफ है कि सिंदू दूर्ग और रतनागिरी यानि कोउकन की ये खास इलाके जिनकी biodiversity खासी घनी और खासी rich माने जा सकती है इस लिहाज से इन दोनों area को बचाए जाने की सक जरूरत है वरना वो दिन दूर नहीं जब ये दोनों के दोनों इलाके सिर्फ इतिहास की पन्नों में दर्ज होकर रह जाएंगे केमरा परसन दिनेश मालिकर के साथ अजीतु जैनकर टिवनन न्योज मंबई